अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. Hope you all are good. मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, दुआ करती हूँ आप सब लोग भी अपने अपने घरों में खुशबाश, फिटफाट और शादाबाद हो। Light camera action, oh sorry cut again, light camera action, okay cut. भाई ये सिर्फ Mrs30% के ही व्लॉग्स में जचता है, लाइट कैमरा एक्शन हम लोग नहीं कर सकते। और वाकई ऐसा होता है, पता नहीं क्यों हमें लगता है, वैसे तो अब मेजॉरिटी यही कहते हैं कि उनके व्लॉग्स इतने ज़्यादा स्क्रिप्टेड होते हैं और बिल्कुल ही एक फेक सा एटीट्यूड लग रहा होता है। अच्छा जी, लास्ट के दो तीन व्लॉग्स मिलाकर उस पर बात करेंगे। सबसे ज़्यादा तो मुझे कैप्शन ही पढ़ के हैरत हुई और थोड़ी ज़्यादा ही <laughs> हैरत हुई कि बेबी को डॉक्टर क्या ले जाना पड़ा, यानी कि पड़ा। इस मोमेंट में भी दो दिन बाद भी अगर आप लेकर गए हैं तो उसके बाद भी आपको ये <laughs> कहना पड़ा कि आपको हॉस्पिटल ले जाना पड़ा, यानी अभी आप सीरियस नहीं थे। और मेरा ख्याल है इसका सेहरा तो ज़रूर ही सपोर्टर्स के सर जाएगा, क्योंकि यहीं से ही इतनी ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही थी कि बीबी छोटी बच्ची है, उसकी सेहत का ख्याल रखें और प्लीज़ उसको डॉक्टर के लेकर जाएं। लेकिन फिर आपको गाड़ी में बैठे देखकर हमने अपने सर पे हाथ मारा कि अब ये भी बताना पड़ेगा कि गोद में किसने लेना था और किस तरीके से लेना था। कि बच्चे को लेकर आपने एक तो अपने उनके वालिद साहब की ही गोद में दे दिया, यानी कि कहाँ तो वो बच्ची को गोद में लेते ही नहीं थे, या और फिर अब आपने इस हद तक दिखा दिया कि वो ड्राइविंग कर रहे हैं और छोटी बच्ची को किस तरीके से गोद में लिया है। जहाँ तक हमने सुना है कि हमने तो यही सुना था कि ये सिर्फ पाकिस्तान में ही इस तरह की हरकतें करते हैं लोग कि बच्चों को लेकर जो है वो ड्राइव कर रहे होते हैं, और फिर भी इतना ज़्यादा छोटा बच्चा, बिल्कुल ही दस बारह दिन का बच्चा, तो ये तो किसी भी तरीके से जो है ना ये वाकई समझ से बाहर है कि आप लोग के क्या एटीट्यूड है। छोटे बच्चे को ही गोद में लेकर ड्राइव करना इतना ज़्यादा ख़तरनाक होता है और बिल्कुल न्यू बॉर्न को आपने इस तरीके से गोद में लिया हुआ है, तो क्या सऊदीया में इस टाइप की कोई पाबंदी नहीं है, कोई चालान नहीं कटता है। फिर उसके बाद खैर वालदा साहिबा ने भी जिस तरीके से गोद में लिया तो वो भी कोई सेफ़ नहीं था। लेकिन क्या समझाएं और कितना समझाएं। और मैं तो खैर ये शुक्र पढ़ रही थी कि शुक्र है अभी भी आपको ले जाना पड़ा, लेकिन आप ले गई और डॉक्टर ने आपको बताया कि बच्ची के मुंह में इन्फेक्शन भी है और इसी वजह से जो है वो फीड भी प्रॉपर नहीं ले पा रही है, सब कुछ कर पा रही है, उसको ठंड लग गई है। लेकिन उसके बाद भी खैर आपके ऊपर तो उस तरीके से असर ही नहीं हुआ, हमने देखा ही नहीं कि आपने प्रॉपरली उसको फिर लपेटा हो। और इवन मैं तो वो सीन देखकर हैरान थी जिसमें वो जिस तरीके से बच्चे को लेकर और वो उसको हिला रही थी कि ये रो रही थी, लपेटा हुआ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। इतने छोटे बच्चे को तो लपेटा जाता है कि उसकी कमर, उसकी टांग, हाथ, पाँव सब इतने नाजुक होते हैं कि उसको बिल्कुल रैप किया जाता है कि वो उसमें मजबूती आए। मेरा तो यही ख्याल है कि इनको अभी कुछ दिन के लिए व्लॉगिंग अगर कर भी रही हैं तो करें, <laughs> लेकिन साथ साथ यूट्यूब पर सर्च करना चाहिए प्रॉपरली। जो न्यूली मॉम्स के लिए, जो फर्स्ट टाइम मॉम्स होती हैं उनके लिए बाकायदा जो इंस्ट्रक्शंस दी जा रही होती हैं उसको फॉलो करें, क्योंकि मुझे तो सीरियसली बहुत ज़्यादा हैरत होती है। अच्छा, कुछ लोग होते हैं जो कि हमने यही देखा है कि नानियों दादियों के टोटकों को नहीं मानते, सब कुछ करते हैं, लेकिन धूप लगाना और इस तरीके की रैप करना और ये सारी चीज़ें तो अब डॉक्टर्स भी अब इन सब चीज़ों को मान रहे हैं और कहते हैं कि इन सब इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें कि ये आपके बच्चे की सेहत के लिए, उसकी सिक्योरिटी के लिए, उसकी सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और फिर डॉक्टर ने यही बताया कि मुंह में भी इन्फेक्शन है और ठंड भी लगी है, लेकिन प्रॉपरली रैप फिर भी नहीं किया, धूप फिर भी नहीं लगाई।
कि उसके बाद भी इसका कोई एहतमाम नहीं किया गया। यही बात बोली गई जब ऊपर जाएंगे तो फिर धूप लगा देंगे। अच्छा, ये बात सुनकर मुझे बहुत ही ज़्यादा हैरत हुई। वैसे तो हम कह ही रहे हैं कि ये फ़र्स्ट टाइम मॉम बनी है, ये फ़र्स्ट टाइम किसी भी बच्चे को हैंडल कर रही हैं, इनको यही नहीं पता कि जब doctor k paas लेके जाते हैं वो वाकई सब कुछ जो है वो एक एक चीज़ चेकअप की जाती है। और ख़ास तौर से अगर बिल्कुल ही फ़र्स्ट विज़िट हो तो उसके बाद तो हर चीज़ ही बहुत ज़्यादा मॉनिटर की जा रही होती है। सिर्फ इसलिए नहीं कि मोहम्मद की बहन आई हैं तो इसलिए जो है वो उनको एक्स्ट्रा प्रोटोकॉल मिलेगा या उनकी हर हर चीज़ को मॉनिटर किया जाएगा। छोटे बच्चों की हर हर चीज़ को हर विज़िट में इसी तरह ही मॉनिटर किया जाता है। एटलीस्ट वन ईयर तक उनको इसी तरह ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है कि जब भी उनके विज़िट्स होते हैं, उनकी वैक्सीनेशंस होती हैं, उसमें बाकायदा उनका वेट चेक किया जाता है, आँखें, नाक, कान सब कुछ ही चेक होता है। हो सकता है किसी फैमिली हिस्ट्री की वजह से थोड़ा ज़्यादा फोकस्ड हो, लेकिन छोटे बच्चों का इसी तरह ही डिटेल चेकअप ज़रूरी होता है। अल्लाह उस बच्ची को अच्छी सेहत वाली लंबी उम्र दे। एक चीज़ जो कि बहुत ही ज़्यादा बोली जा रही थी कि रुबीना मैडम जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ खाना पकाती नज़र आती हैं, तो अब यह है कि उनके खाना पकाने को तो उस तरीके से नहीं शूट आउट किया जा रहा, बच्चियों की सुलेमानी कुकिंग को बहुत ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। सुलेमानी कुकिंग मैंने इसलिए बोली कि काम होते हुए कम दिखाया जा रहा होता है, लेकिन बताया
बताया बहुत ज़ोरों शोर से जाता है कि चाय बन रही है, अंडे उबल रहे हैं और पिज़्ज़ा बन रहा है। और अम्मी और रुबीना बाजी का तो बहुत ही ख्याल रखा जा रहा है।
चलें जी, अल्लाह सब बच्चियों के नेक नसीब करे, अच्छे नसीब करे, उनको अपने माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक दे। अच्छा, व्लॉग का एक मखसूस सा एक पैटर्न होता है कि सुबह होती है, नाश्ता पानी जो भी होता है, फिर आखिर में वो एंड जो है वो उसी पे होता है कि वो जब सब बैठते हैं और उनके बकौल के हम प्लानिंग प्लॉटिंग करते हैं, सॉरी नहीं प्लानिंग प्लॉटिंग नहीं, सिर्फ प्लानिंग करते हैं। वो भी प्लानिंग भी क्या होती है कि naina कब आएगी और naina के आने पर क्या क्या कुछ किया जाएगा। अच्छा, वहाँ पर naina साहिबा एक चुटकुला छोड़ने की कोशिश कर रही थी कि मैं मदीना नहीं जा रही। उनको लगा कि वही वाला एक फ्लॉप सा ड्रामा वो अभी भी करेंगी जैसे उनकी वालदा के लिए उन लोगों ने किया था कि अम्मी मदीने नहीं जाएंगी, और आठ दस दिन यही सब कुछ चलता रहा और पीछे पीछे तैयारियां सब कुछ चलती रही। हमने पहले ही कहा था कि अम्मी तो मदीने जाएंगी, पर उसके बाद अब जो है वो naina साहिबा भी ये तमाशा करने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन यहाँ पर खैर उनकी अम्मी और खाला ने बिल्कुल ये रिवील कर दिया है कि naina आएंगी और ज़रूर आएंगी और उनके आने पर ही बहुत सारे काम होंगे। अच्छा, यहाँ पर जो है वो Mrs30% बहुत ही ज़्यादा नाराज़ लग रही थी कि वो बच्ची का फेस इसलिए रिवील नहीं कर रही है कि बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल बातें हो रही हैं। तो यहाँ पर मैं यही कहूँगी, हम तो ख़ुद यही कहते हैं कि आप क्यों इस तरीके की कॉन्ट्रोवर्सीज़ क्रिएट कर रही हैं अपनी बच्ची को लेकर, अपनी प्रेगनेंसी को लेकर। और यहाँ पर खुदा न खास्ता बच्ची के ऊपर तो किसी ने भी उस तरीके से बात नहीं करी और ना ही करनी चाहिए, लेकिन जो आपकी प्रेगनेंसी के ऊपर और डिलीवरी के ऊपर ख़ास तौर से जिस तरीके के झोल आपने छोड़े हैं उनके ऊपर सवाल उठाए जा रहे हैं। अब आप उनका यही आपको सबसे ज़्यादा हल अच्छा नज़र आता है कि आप बहुत टाइम तक तो जवाब देती रही उसके मुताबिक, अपने व्लॉग्स को सेटल करती रही, स्क्रिप्ट्स लिखती रही, लेकिन फिर आखिरकार एक रिएक्शन तो बनता ही है। अब पहले जो है Mrs30% ने यही कहा मैं इसी कंट्रोवर्सीज़ की वजह से अपनी बच्ची का फेस रिवील नहीं करी, लेकिन उनको लगा कि नहीं करना तो पड़ेगा, वरना फिर कंटेंट कैसे आएगा। इतने अरसे जो कंटेंट मैंने क्रिएट किया, अगर मैं ये कह दूँगी कि फेस रिवील ही नहीं करूँगी तो लोग तो फिर छोड़ ही देंगे। इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं करूँगी, तो अब ये नहीं पता कि सेलिब्रेशन से पहले करूँगी या बाद में करूँगी, जैसा मेरा मूड होगा मैं कर तो दूँगी।
अच्छा, यहाँ पर एक सवाल मेरा ये भी है कि क्या ये रुबीना बाजी का व्लॉग नहीं देखती कि इनको पता चल जाता कि रुबीना बाजी तो इनकी बेटी का फेस वैसे ही रिवील कर ही चुकी है।
खैर, यहाँ पर जो इश्यूज़ हैं वो तो सबसे ज़्यादा लोगों को यही हैं, जो ये अपनी सी सेक्शन के बारे में जो भी मिसकॉन्सेप्शंस दे रही हैं, जो भी ये गलत तरीके से लोगों को बता रही हैं, सवाल सिर्फ उसी के बारे में उठ रहे हैं। अब जैसे कि मैंने एक चीज़ ये देखी कि हम तो अभी तक सिर्फ यही सवाल उठा रहे थे कि टांगें ऐसे करके बैठ गई या वैसे करके बैठ गई, लेकिन ये तो नीचे ही बैठ गई। <laughs> तो मतलब मैं तो सच बात है मुझे बहुत ही ज़्यादा हैरत हुई कि जहाँ तक मुझे याद है कि हम लोग के डॉक्टर्स ने तो मतलब कम अज़ कम वो तो तीन महीने ही बोलती थी, लेकिन फिर भी मिनिमम वन मंथ टू मंथ्स तक तो आपको एहतियात करनी होती है। आप कैसे एकदम नीचे बैठ गई, तो ये बात मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा हैरत है। अब यहाँ पर मुझे नहीं पता कि बाकी सब लोगों के क्या एक्सपीरियंसेस हैं, लेकिन मेरे लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा वियर्ड था। और मैंने कम अज़ कम बिल्कुल ही फ़र्स्ट टाइम देखा था कि किसी का सी सेक्शन हुआ और वो फिफ्टीन डेज़ से पहले पहले ही इस तरीके से नीचे बैठा हुआ है और टांगे मोड़ना और ये सब कुछ करना, वो तो अब एक अलग ही कहानी है, वो तो चैप्टर ही बिल्कुल ही साइड लाइन ही हो गया है। और मैं तो ये समझ रही थी कि जब बेबी को दिखाने गई हैं तो लगे हाथों इनका भी अपना शायद फॉलो अप विज़िट ये साथ ही कवर कर दें, लेकिन वो तो हुआ ही नहीं। फिर हम कुछ पूछते हैं तो ये बुरा भी मान जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा बुरा मान जाती हैं कि फिर आकर इनको रिएक्शंस देने पड़ जाते हैं। और यहाँ तो मैं यही बोलूँगी कि आप रिएक्शंस दें या ना दें, लेकिन प्लीज़ गलत मैसेजेस बिल्कुल ना दें। भांजी साहिबा ने मिशन बनाया हुआ है यंग जनरेशन को गलत मैसेजेस देने का, एक अजीब गरीब सा लाइफस्टाइल दिखाने का, और खाला साहिबा जो हैं वो यंग मदर्स को किस बुरे तरीके से गाइड कर रही हैं, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अजीब ही बात है। क्योंकि ये तो बहुत ही ज़्यादा है कि लोग देख रहे होते हैं और ख़ासतौर से अगर कोई आपको पसंद करता है, फॉलो करता है, तो वो आपको देखकर सीखता है और कहते हैं कि अच्छा इन्होंने भी तो ऐसे कर लिया है तो इसका मतलब ये ऐसा हो सकता होगा, ये भी एक पॉसिबिलिटी होगी। लेकिन यहाँ पर मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ इस तरीके की चीज़ें ऐसे ही डायरेक्टली फ़ॉलो ना किया करें जब तक कि आप जब तक कि आपने अपने डॉक्टर से या अपने किसी और घर के बड़े से प्रॉपरली गाइडेंस ना ली हो, किसी एक्सपीरियंस बंदे से, तो इस तरीके से किसी को भी देखकर रैंडमली फॉलो ना किया कर। और ऐसा भी मैं इन्हीं के व्लॉग को देखकर ज़्यादा बोल रही हूँ क्योंकि वरना वाकई बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो व्लॉगिंग के थ्रू बहुत अच्छे मैसेजेस भी दे रहे होते हैं, बच्चियों को सिखा रहे होते हैं, सब कुछ कर रहे होते हैं। लेकिन जब हम इस तरीके के व्लॉग्स देखते हैं तो फिर उसके बाद हम कहते हैं कि please do not try this at home. Okay friends, video end करती हूँ। खुश रहें, आबाद रहें, सदा हंसते मुस्कुराते रहें। एक ही ज़िंदगी है, उसे आसान बनाएं, अपने लिए भी दूसरों के लिए भी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।